आश्वस्त है जनता भी और आम आदमी पार्टी भी।
ये तो जनता बताएगी। समय अभी ज़्यादा दूर नहीं है 2025 अभी दूर नहीं है। जनता के सामने इनकी पोल खुल चुकी है, ये पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुके हैं। और कहीं ना कहीं आपने देखा होगा, अगर ये मॉरल ग्राउंड पे इस्तीफा देते तो उस समय देते जिस समय इनके ऊपर आरोप लगे थे, उस समय इस्तीफा देते जब ये जेल गए थे। आज जब कोर्ट ने पूरी तरीके से उनको रिस्ट्रिक्ट कर दिया, एक तरीके से उनको मुख्यमंत्री पद से ऑलमोस्ट बर्खास्त कर दिया, क्योंकि जो आदमी अपने ऑफिस नहीं जा सकता, कोई फाइल साइन नहीं कर सकता, उस मजबूरी में इनको इस्तीफा देना पड़ा है। लेकिन उसके पश्चात भी आज कह रहे हैं कि हम जनता फैसला करेगी। माफ़ कीजिएगा, जनता इमोशनल है, जनता इमोशंस में जाती है, लेकिन अगर आप दोषी हैं या आप आप पूरी तरीके से व्हाट do you call निर्दोष हैं, तो वो तो कोर्ट तय करेगी। कोर्ट में ये चीज़ चल रही है और कोर्ट ने ये माना है कि आपके खिलाफ इतने सबूत हैं कि आप ऑफिस नहीं जा सकते, आप किसी तरीके से सबूतों के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते। तो निश्चित ही आज जनता के सामने एक्सपोज हो चुके हैं और जनता बहुत जल्दी इसके बारे में अपना फैसला देगी।
क्या अरविंद केजरीवाल ने एक सेफ पैसेज अपने लिए ढूंढा है इस रास्ते के जरिए और एक इमोशनल कार्ड भी दिल्ली की जनता के साथ खेलने का काम।
ये चलने वाला नहीं है, बहुत हो गया है। जनता को बार बार बेवकूफ़ बनाना अब जनता भी समझ चुकी है। 12 साल पहले 2013 में आपने जो वादे किए थे, जो गारंटीज दी थी, पानी फ्री देने की बात कर रहे थे, आज पानी गंदे पीने पे मजबूर होना पड़ रहा है। बिजली आपने कहा था कि फ्री दे देंगे, आज डबल रेट हो गए हैं बिजली के। आज डेवलपमेंट देख लीजिए, हर जगह गड्ढे हैं, नाले सफाई नहीं होते, एक बारिश होती है छत्तीस सैंतीस लोग डूब के मर जाते हैं। वर्ल्ड क्लास सिटी जो दिल्ली की नींव रखी थी आदरणीय शीला जी ने, आज वो चरमरा के गिर चुकी है।
कांग्रेस सभी सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए आज के समय में तैयार है।
निश्चित ही हम पूरी सत्तर की सत्तर सीटें मजबूती के साथ लड़ेंगे। और ये बात का मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं, जो जनता देख रही है, जो जनता चाह रही है, वो स्पष्ट है कि जो 2025 में सरकार बनेगी वो कांग्रेस का मुख्यमंत्री बनेगा।
आश्वस्त है जनता भी और आम आदमी पार्टी भी।
ये तो जनता बताएगी, समय अभी ज़्यादा दूर नहीं है, 2025 अभी दूर नहीं है। जनता के सामने इनकी पोल खुल चुकी है, ये पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुके हैं। और कहीं ना कहीं आपने देखा होगा, अगर ये मॉरल ग्राउंड पे इस्तीफा देते तो उस समय देते जिस समय इनके ऊपर आरोप लगे थे, उस समय इस्तीफा देते जब ये जेल गए थे। आज जब कोर्ट ने पूरी तरीके से उनको रिस्ट्रिक्ट कर दिया, एक तरीके से उनको मुख्यमंत्री पद से ऑलमोस्ट बर्खास्त कर दिया, क्योंकि जो आदमी अपने ऑफिस नहीं जा सकता, कोई फाइल साइन नहीं कर सकता, उस मजबूरी में इनको इस्तीफा देना पड़ा है। लेकिन उसके पश्चात भी आज कह रहे हैं कि हम जनता फैसला करेगी। माफ़ कीजिएगा, जनता इमोशनल है, जनता इमोशंस में जाती है, लेकिन अगर आप दोषी हैं या आप आप पूरी तरीके से व्हाट यू कॉल निर्दोष हैं, तो वो तो कोर्ट तय करेगी। कोर्ट में ये चीज़ चल रही है और कोर्ट ने ये माना है कि आपके खिलाफ इतने सबूत हैं कि आप ऑफिस नहीं जा सकते, आप किसी तरीके से सबूतों के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते। तो निश्चित ही आज जनता के सामने एक्सपोज हो चुके हैं और जनता बहुत जल्दी इसके बारे में अपना फैसला देगी।
क्या अरविंद केजरीवाल ने एक सेफ पैसेज अपने लिए ढूंढा है इस रास्ते के जरिए और एक इमोशनल कार्ड भी दिल्ली की जनता के साथ खेलने का काम।
ये चलने वाला नहीं है, बहुत हो गया है। जनता को बार बार बेवकूफ़ बनाना अब जनता भी समझ चुकी है। 12 साल पहले 2013 में आपने जो वादे किए थे, जो गारंटीज दी थी, पानी फ्री देने की बात कर रहे थे, आज पानी गंदे पीने पे मजबूर होना पड़ रहा है। बिजली आपने कहा था कि फ्री दे देंगे, आज डबल रेट हो गए हैं बिजली के। आज डेवलपमेंट देख लीजिए, हर जगह गड्ढे हैं, नाले सफाई नहीं होते, एक बारिश होती है छत्तीस सैंतीस लोग डूब के मर जाते हैं। वर्ल्ड क्लास सिटी जो दिल्ली की नींव रखी थी आदरणीय शीला जी ने, आज वो चरमरा के गिर चुकी है।
कांग्रेस सभी सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए आज के समय में तैयार है।
निश्चित ही हम पूरी सत्तर की सत्तर सीटें मजबूती के साथ लड़ेंगे और ये बात का मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूँ, जो जनता देख रही है, जो जनता चाह रही है, वो स्पष्ट है कि जो 2025 में सरकार बनेगी वो कांग्रेस का मुख्यमंत्री बनेगा।